हेलो दोस्तो नमस्कार इस वोड़ो को स्टार्ट कर लेते हैं सो दोस्तो अब हम लोग आ चुके बिलकुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के उपर and yes दोस्तो यहापे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कुछ ऐसे पर्टिकुलर स्टॉक या फिर आप बोल सकते हैं इसे पर्टिकुलर सेक्टर जहापे आप लोगों को फ्यूचर में यहापे गिरावटे देखने को मिल सकती है बट मैं अगेन कहे रहा हूँ दोस्तो गिरावट होना मतलब क्या कोई गलत बात है ऐसी बात ने हमें चेक करने क्या वो गिरावट टेंपरेरी रहेगी या फिर बहुत लंबी देर तक चलेगी and second most important point क्या वो गिरावट किसी individual stock को हिट करेगी या फिर पूरे entire sector को हिट करेगी जिसको मैंने simplified manner में आप लोगों को बहुत बार सिखा है कि internal गिरावट है या फिर external गिरावट है अगर internal गिरावट रहेगी मतलद अप किसी particular individual company में issue है तो फिर वो dangerous रहता है बट अगर externally गिरावट रहेगी जैसे कि पूरा का पूरा अगर sector ली नीचे आता है पूरा का पूरा stock market ही नीचे आता है और क्या इस गिरावट में मोका मिलने वाला है या फिर धोका तो इस सारी चीजे में आप लोगों को genuine example के साथ आप लोगों के सामने रखने वाला हूँ जरूर वीडियो को पूरा देखलाना बहुत ही important and interesting वीडियो है so दोस्तों आप सबी लोगों को पता है फिलाल जो बाजार में जो भी चीजे चल रहे इसके चलती एक problem देखने को मिल रहा है बार-बार inflation, महेंगाई महेंगाई जबी भी आ जाती है दोस्तों सबी लोगों का जो गणित रहता हो बिगड़ जाता है हाली में ही आप देख सकते पिछले कल और परसो मेरे दो वीडियो बैक टू बैक बनाये थे आप सबी लोगों को याद होगा किस से रिलेटेड construction से रिलेटेड एक news हम लोगों ने देखी थी कि construction जो building बनाने वाली companies है उनका जो association है उन्हेंने कहा था कि हम लोग construction बन कर देंगे क्योंकि material इतना ज़्यादा costly हो चुका है raw material आप लोग यापे देख सकते news में आपके सामने रखना चाहूंगा आप याप यह देखे after महराश्टा developers retailers in a Delhi NCR threatened to hold the construction as a raw material prices और यह कल की news है आप लोगों को पता है मैंने इससे related बाते बताई थी सो रस्तो यहाँ पर क्या समझ में आ जाता है कि यह जो construction करने वाली जो company है दोस्तो अभी यह जो बागी के जितने भी raw material से उसका बहुत कम इस्तमाल कर रही है जैसे कि steel की बात करे या फिर cement की अगर हम लोग बात करे घर बनाने से related building की अगर में बात करूं तो तो यहाँ पर wire की अगर में बात करता हो दोस्तो electric wire की बात करे या फिर piping की अगर हम लोग बात करे plumbing की बात करे जितने भी equipment से दोस्तो घर सजाने के लिए जो भी डेकोरेटिव जो भी सामान यहां पर रहता है किचन से लेके सिरामिक स्टाइल से लेके सबी चीजे इसमें आ जाती है दोस्तों उन्होंने यहां पर फिलाल बाइंग करना बहुत ही कम कर दिया है सबस्तों आप अंदाजा लगा रहे हैं मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं कि जो भी घर बनाने से रिलेटेड घर के अंदर या फिर घर के बार जो भी चीजे लगती है उनमें जो डिमांड देखने को मिलते हैं वो सबसे आदा कहा से आती है वो आप लोगों को थोड़े से यहाँ पर क्या देखने को मिल सकते है नरम देखने को मिल सकते है बट जैसे मैंने कहा क्या कहा कि यह external issue है यह किसी एक individual company का problem नहीं है जितने भी companies है उनमें same problem हम लोगों को देखने को मिलने वाला है तो अगर आपके दिमाग में यह आए गया हो सकते हैं बहुत ही प्रॉपरली प्रिंट नहीं है यह पर आप देख सकते हैं कि construction material cost का comparison का data है यह मतलब पहले कितना था और आज कितना है कितना परसेंटेज बड़ा है इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि चीजे कितनी भेंगी हो चुकी है इसलिए जो construction वाली company है वो यहा new rate बता है difference बता है और यह percentage हम लोग directly percentage ही पढ़ेंगे तो आप अंदाजा आ जाएगा देखे steel में दोस्तो कितने का jump है लगबग 121% का jump है दोस्तो मतलब पहरे जो अगर हम लोग एक steel की बात करें 38.8 पे मिलता था वही आज still 85.9 पे मिल रहा है 47.1 का difference है दोस्तो इतना फरक then आप देख सकते हैं cement की अगर मैं बात करूँ second number पे तो 270 रुपे पे बोरी आती थी जो अभी 300 के भी उपर जा चुके 90 रुपया पर बोरी बढ़ चुका है लगबग 33% से भी दाम बढ़ चुका है कोई भी चीज उठा कर देख लेना अगर आप wire की बात करें तो 1500% का jump wire के cost में हमनों को देखने को मिल रहा है अगर आप लोग आपे plumbing material की बात करें जिसमें piping सब कुछ आ जाता है 50% की jump देखने को मिल रही है दैन आप लोग आपे देख सकते हैं अलग-अलग जो fitting materials रहते हैं उसमें jump हमनों को देखने को मिल रही है उसी की साथ-साथ aluminium के अगर हम ल बिल्कुल भी ने बट इसका आर्थ यह नहीं कि हमारे पास इस से जुड़ेवे जो भी स्टॉक रहेंगे उससे हम लोग तुरंत एक्जिट कर ले अगर आप एक इंवेस्टरों में उसके इसाब से बात कर रहा हूं बिल्कुल भी ने क्योंकि यह जो इशू है वह एक्स्टर जो नंबर्स रहेंगे वो भी कमजोर आजेंगे बट जैसे मैंने कहा कि वायर के जितने भी कंपनीज है उनके सभी के नंबर्स हमनों को फिर वीक देखने को मिलेंगे इसलिए अगर आप दिमाग लगाओगे कि ऐसी गिरावट अगर हो जाती है तो उसमें आप लोगोंने म इसलिए आप लोगों को एक एक स्टॉडी करने के लिए आप बता देता हो सेक्टर वाइस अगर आप लोग देखना ही चाते हो तो मेरा कोई रेकमेंडेशन नहीं तो वायर की अगर में बात करो दोस्तो वायरिंग से रिलेटेड घर में जो भी वायरिंग होते तो उसमें आते हैं तो आप लोग को पता है पॉलीकाब जो रही है अगर आप ऐसा सोचते नहीं में ड़ाइए एगर दिमाग लगाओगे तो पॉलीकाब है या फिर उसका सेकेंड नंबर का कॉंपेडीरे के आई इंडूरी कमाल की कमपणी यही तो इससे डर्ने अगर आपको पता चल गया कि वो कितने देर तक रह सकता है तो ही आप लोग जीत जाओगे कोईड में भी कितनी ज़्यादा निगेटिविटी थी मार्केट तो लोग गया था दो बार मार्केट क्लोज के रिधिया गया था आज हम लोग का पे आप देख सकते हो जो उस चीज को प्रॉपरली समझ पाया वो मार्केट में टिक गया क्योंकि मार्केट में हमेशा पॉजिटिव पॉजिटिव माहोल नहीं रहता है यही मार्केट की खुबी इसलिए तो लोग ज़्यादा टिकते नहीं है अगर देखा गया है तो सुप्रीम इंडस्ट्री भी है वो भी अच्छे बट में थोड़ा बहुत प्रिंस से रिलेटर आप लोग को चीज़े आपे बता चुका हूँ अभी तक इतना कुछ खास अभी तक यह भागते वे देखने को तो यहापे नहीं मिला है सो यह आप लोग देख सकते हैं अगर घर से रिलेटर जो भी सामान रहता है जैसे कि सीरेमेडस की बात करे मैने आप लोग बता है यह इन कंपनी मैं थी कंफटा है, बद फिलाल हम लोग कह सकते हैं चीजे देखने को मिल रहे हैं यह सबसे ज़्यादा रिस्क है दोस्तों में रेकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ बार-बार के रहा हूँ बट यह सबसे ज़्यादा रिस्क है इसलिए क्योंकि अगर आप चेक करोगे तो एक इसकी स्टॉक है वॉलेटिलिटी आपे ज़्यादा रहेगी तो जरू आप इसके बारे में सोच सकते हो दैन वुडन से रिलेटेड अगर हम लोग परफॉर्मंस की बात करें तो ग्रीन पैनल इंडस्ट्री मूरल ट्रेडिंग से वक्क हम लोग देख रहे हैं अभी तक तो अ पोलो ट्राइकॉट भी है यह भी हम लोग ने इससे पहले देखा था बट यह भी दोस्तों रिस्की स्टॉक है मिड कैप टाइप के कंपनी देखने को मिलती है सिमेंट में जा रहे है तो इतना सारे स्टॉक आप लोग को मिल जाएंगे बट स्टिल अगर आप थोड़ा बह कौन-कौन से स्टॉक देखना चाहिए सो आशा करता दोस्तों कि आप लोगों को प्रॉपर नियूस क्या थी वह मैंने आप लोगों को मेंटली पहले ही प्रिपेड कर दिया यह आप लोगों ने पहले ही सोचना चाहिए जो कि आप लोगों को और किदर देखने को और सुनन अगर आपको यह बात समझ में आ गई तो आप उस गिरावट को बहुत ही अच्छी तरीकी से उसका फाइदा वहापे उस वक्त है पर उठा सकते हो आशा करता हो आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक और शेर कर देना एंड डिम मिल जाएगी ज़रू मुझे कमेंट सेक्षन में बता देना आपका नाम और कौन सा अकाउंट ओपन के लिंक के तुरू तो मैं आप लोगों को प्रॉपर लिया पर यह बता दूगा एक हफते का टाइम यह पर लग जाएगा तो 25 वीडियो की लिस्ट दोस्तों आप लोगो स्टॉक मार्केट से रेटेड यह जो सारी बाते में आपको बताईए वो उस वीडियो में भी आप लोगों को सीखने को यह आपे मिल जाएगी बहुत ही जबरदस वीडियो है तो उसको स्कीप भी बिलकुल भी मत कर लेना तब तक के लिए बाई बाई